आजमेट कविता पढ़ने जा रहे हैं, जिसका सिर्षक है जासी की रानी, इसके रचनाकार है सुबद्द्राफ मारी चोहान, चलिए तो सुनते हैं सिंखासन हिल उठे, राजवनसों ने भीरकुटी तानी थी, मुर्य भारत में भी आई, फिर से नई जबानी थी, गुमी हुई आजादी की कीमर सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की तबने मन में ठानी थी, सबने मन में ठानी चमक उठी संसंतावन वे वह तलवार पुरानी थी, गुंदेले हर बोलों के मुँ, सबने सुनी कहानी थी, खूबलाई मर्दानी वह तो जासी बाली रानी थी, वह तो जासी बाली रानी, तानपुर की नाना की मुँ बोली बहन छबीली थी, लच्मी बाई नाम पिता का वह स समतान अकेली ति ανा केषन पढ़ती थी वह नाना केषन खेली थी बर्ची धाल किरपान कटारी उसकी यहीं सहेली वीरसिवाजी की गाथाएं सब को याद जबानी सब को याद जबानी थी फून ये असले कहानी थी हमने सुनी पहानी हो न ihm नो Вट या घॉर стен लच्मी थी या दुर्गा थी वह स्वेंग बीरता की अवतार देख मराटे पुलकी थोते उसकी तलवार की वार अखली युध वियू की रचना और खेलना फूर सिकार साइन ने खेलना दुर्गे तोडना ये थे उनके प्रिये खिलवार ये थे उनके प्रिये खिलात जासी में। चित्रा से अर्जुन को पाया सीव से मिली भवानी थी। गुन्दे लेहर बोलो क्यमूं हमने सुनी कहानी थी। कुः लरी मर्दानी वह तो जासी वा ली रानी थी। उधित हुआ सो भग मुधित महलों में उज्जयाली थी। किन्तु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई तीर चलाने बाले कर में उसे चूरियां कभाई रानी वी बिद्भा हाय बीधी को भी नहीं दाया आई निस संतान मरे राजा जी रानी शोक शमाई थी गुंदेले हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी हमने सुनी कहानी थी खूब लरी मरदानी वह तो जांसी बाली रानी थी बुझा दीप जांसी का तब डलहौजी मन में हरसाया राज हरप करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया फवरन फवज भेज दुर्ग पर अपना जंदा फ़राया लावारिस का बारिस बनकर बिडि तीसर राज जांसी आया अस्रुपूर रानी ने देखा जांसी भी बिरानी थी गुंदेले हर बोलो के मुह हमने सुनी कहानी थी हमने सुनी कहानी थी खुबलए मर्दानी वह तो ज्ञासी वाली राने थी छिनी राध धानी देनी की लिया लखनव बातो बात काईद पेश्वा था विठुर में घवा नागपूर पर भी घार उधैपूरतंजव, सतारा करनाट में की कौन बिसात जवकी सिंध पंजाब ब्रह्मा पर अभिवा था ब्रज निपाथ बंगाले मद्रास आदि की भी तो वही कहानी थी गुंदेले हर बोलो के मूँ हमने सुनी कहानी थी खू लरी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी वह तो जांसी वाली रानी थी इनके गाथा छोर चले हम जांसी के मैदानों में जहां खरी है लच्मी बाई मर्द बनी मर्दानों में लख्टी ने सुवा कर आ पहुचा आगे बढ़ा जबानों में रानी ने तलवार खीचली हुआ दुन्ध आसमानों में जख्मी होकर वाकर भागा उसे अजब है रानी थी बुंदेले हर बोलो के मुँँ हमने सुनी कहानी थी खूब लरी मर्दानी वह तो जांसी वाली रानी थी वह तो जांसी वाली रानी रानी बढ़ी काल पी आई कर सव मील निरंतर पार थोड़ा ठक कर गिरा भूमी पर गया स्वर्ग तत्यकाल सिधार यूवना चट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार बिजई रानी आगे चल दी क्या ग्वालियर पर अधिकार अंग्रेजों के मित्र सिंध्या ने छोड़ी राज धानी थी बुन्देले हर बोलन के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लरी मर्दानी वह तो जांसी वाली रानी थी वह तो जांसी वाली रानी थी बिजई मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना गीर आई थी अवके जनरल स्मिक समुक्था उसने मू की खाई थी काना का मुंद्रा सक्ष्या रानी के संग आई थी युद छेत्र में उन दोनोंने भरी मार मचाई थी पर पीछे हिू राज आ गया हाई घिरी अब रानी थी गुंदेली हर बोलों के मुँँ हमने सुनी कहानी थी खू लरी मरदानी वहतो जांसी वाली रानी थी वह तो जासी वाली रानी तो भी रानी मार काट कर चलती बनी स्यान के पार किन्तु सामने नाला आया था यह संकत विसम अपार घोरा अरानया घोरा था इतने में आ गए सवार रानी एक सक्तरूब वहुतेरे होने लगे वार पर वार घायल होकर गिरी शिंगनी उसे बीर गती पानी थी बुंदेले हर बोले के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लरी मर्दानी वह तो जासी वाली रानी थी वह तो जासी वाली रानी थी राने गई सिधार चीता अब उसकी दिब्ब सवारी थी मिली तेज से तेज, तेज की वह सची अधिकारी थी अभी उम्र कुल 23 की थी, मनुज यनई अबतारी थी हमको जिवित करने आई बन सोतंतरता नारी थी दिखा गई पत सिखा गई, हमको जो सिखानी थी बुन्देले हर बोलों के मूँ, हमने सुनी कहानी थी खोलरी मरदानी वह तो जांसी वाली रानी थी धन्यवाद सुनने के लिए मिलते हैं अगले कभी तावे